हम लाते हैं टॉप न्यूज़, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ।
जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में सबसे पहले बात करेंगे आज की जो बड़ी खबर रही, zardari और tahir ul qadri साहब की मुलाकात और हुकूमत पंजाब के लिए और वफाकी हुकूमत के लिए बढ़ती हुई मुश्किलात। नवाज शरीफ के बाद शहबाज शरीफ की बारी है, जाहिद हामिद के बाद बाद rana sana ullah की बारी है। लाहौर में तहरीक लब्बैक का धरना समेटने में पंजाब हुकूमत कामयाब तो हो गई, लेकिन जब से सानहा मॉडल टाउन की रिपोर्ट सामने आई है, tahir ul qadri साहब का गुस्सा और उनका हुकूमत के खिलाफ कंटेनर निकालने और धरना देने का इरादा किसी सूरत थमता हुआ नजर नहीं आ रहा। और उनके इस इरादे को हवा देने में पहले तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान शामिल थे और अब आज एक अनहोनी हुई है, एक आ, ऐसा अचंभा हुआ है जो किसी के वहमो गुमान में नहीं था कि पीपल्स पार्टी और ख़ास तौर पर पीपल्स पार्टी के आसिफ अली zardari साहब ने tahir ul qadri साहब से मुलाकात की है। हुकूमत के लिए, पंजाब हुकूमत के लिए, वफाकी हुकूमत के लिए, नून लीग के लिए आने वाले दिन, आने वाले महीने शदीद मुश्किलात का शिकार नजर आते हैं। और अगर Qadri plus Imran Khan plus Zardari ho gae तो क्या माइनस नवाज या माइनस शहबाज होता नजर आ रहा है? इसी मामले पे आज बात करेंगे। लेकिन इसके अलावा जो दूसरा मामला, जो दूसरा मुतालबा rana sana ullah के इस्तीफे के लिए और पंजाब हुकूमत के लिए मुश्किलात खड़ी कर सकता है, वो है सियाल शरीफ की तरफ से मुतालबा कि rana sana ullah मुस्ताफी हों और उसके बाद बातचीत आगे बढ़ेगी। तो सियाल शरीफ के मामलात कहाँ तक पहुंचे हैं, सबसे पहले प्रोग्राम में इसी पर बात करेंगे। और पीर ऑफ सियाल शरीफ पीर हमीन सियालवी साहब के भतीजे, जो कि एम पी ए भी हैं, पंजाब में नून लीग के मुमताज रहनुमा हैं, साहिबजादा गुलाम निजामुद्दीन सियालवी साहब इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम साहिबजादा साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने पे। ये बताएं कि मामला कहां तक पहुंचा है? ज़ईम कादिर साहब भी आप लोगों के पास हाजिर हुए थे और उस वक्त लग रहा था कि मामला निमट जाएगा, फिर शहबाज शरीफ साहब ने आपके पास आके मामला सुलझाने की कोशिश की थी, लेकिन अब दस दिसंबर की आप लोगों ने डेडलाइन दी है, तो इस वक्त मामला कहां तक पहुंचा है?
वालेकुम अस्सलाम जी। एक जो क्लियर मैं आपको कर दूं थोड़ा सा कि राना सना से तो ना पहले दिन से हो रही है ना अब करने को कोई तैयार है किसी लेवल पे। सीएम साहब के लेवल पे ज़रूर गुफ्तगू होती रही है, पहले से भी इन टच रहे हैं। मैं उनका बड़ा एहतराम करता हूँ, मेरे पार्टी हेड हैं। अगर क्योंकि ज़्यादा नशीन साहब ने कल से ला तलकी का ऐलान कर दिया तो मेरे हर लिहाज से सरबराह जो है वो ज़्यादा नशीन सियाल शरीफ हैं, और जो उनका फैसला होगा वो तो हम हमारे पास और दूसरी गुंजाइश ही नहीं है कोई ना मानने वाली। और एक चीज़ जो इस्तीफों की बात आपने की है, उस हवाले से जो मेरा ख्याल में दस तारीख को वो कन्वेंशन करने जा रहे हैं ख़त्म नबूवत के हवाले से, उसमें इंशाल्लाह कोई चीज़ अनाउंस करेंगे, जो भी करेंगे हम उसके पाबंद हैं।
ओके, आपने कहा उसके साथ आप भी हैं, तो 10 तारीख को जो 15 या 18 हैं, जितने भी इस्तीफे हैं उससे पीछे नहीं हटेंगे सियाल शरीफ वाले?
अब मेरे ख्याल में दस बारह या पंद्रह कोई फिगर आउट करना मुनासिब नहीं है, क्योंकि शायद तादाद इससे ज़्यादा हो या कम हो। मैं एक चीज़ आपको क्लियर कर दूं कि एक इस पे कोई नंबर गेम नहीं है, कोई पॉलिटिक्स करना नहीं है मकसद। हम मैं एक जिम्मेदारी से बात कर रहा हूं कि उसमें एक तो अपने ईमान का फरीज़ा अदा करते हुए कम से कम सियाल शरीफ जो है वो ज़रूर अपना रेजिग्नेशन पेश करेगा। और जैसा कि मैं उनकी तबीयत से ज़्यादा नशीन साहब के आशना हूँ, यकीनन वो एक गवर्नमेंट को माकूल किस्त भिजवाएंगे पहले दिन।
ठीक है। अच्छा, ये बताएं साहिबजादा साहब के क्या सियाल शरीफ की तरफ से कोई बातचीत, कोई लचक, कोई मुज़ाकरात का इम्कान है?
हमारा तो जो मौक़िफ़ था सियाल शरीफ का वो मेरे ख्याल में पहले दिन से जो था वो आज भी है, और कोई गैर मुनासिब नहीं था, ना मुनासिब नहीं है बिल्कुल। मजहबी हवाले से वो देखते हुए टोटली एंगल जो है उसमें कोई पॉलिटिकल विजन या कोई नेक्स्ट सिनारियो या बिल्कुल ऐसी कोई चीज़ ज़हन में नहीं रखी गई, क्योंकि पीर साहब का एक स्टैंड था और मजहबी हवाले से ख़त्म नबूवत पे कोई इनकार भी नहीं है, कोई मुसलमान इस पे कोई इनकार कर ही नहीं सकता। वो बड़ी सीरियस लेवल पे गुफ्तगू होती रही है। उसमें एक चीज़ जो थी कि कम से कम rana sana ullah को आप मुस्ताफ़ी कर दें, उसके बाद जो गुफ्तगू का सिलसिला है वो आगे बढ़ सके। इसी बात पर ही डेडलॉक लगा रहा, जिसका नतीजा शायद आपके सामने आज।
अच्छा, आपने कहा कि राना सना का इस्तीफा आ जाए फिर उसके बाद बात करेंगे, फिर बात आगे बढ़ेगी। गोया मामला सिर्फ rana sana ullah के इस्तीफे तक महदूद नहीं रहेगा, इससे आगे भी जा सकता।
बिल्कुल जी, इसमें तो कोई शक एक बात एक परसेंट भी नहीं है कि सिर्फ rana sana ullah की हद तक बात ख़त्म शायद नहीं होगी, क्योंकि शुरुआत जो हुई है ये ओपन सीक्रेट है कि किस लेवल पे जाके हुई है और कहाँ से डायरेक्शन पास हुई हैं, क्या हुआ है। हम गवर्नमेंट से जो डिमांड कर रहे थे वो ऑफ द रिकॉर्ड यही डिमांड थी कि उस चीज़ को सीरियस लेवल पे जाके आप शो करें और जो गैर जिम्मेदाराना गैर मोहतात गुफ्तगू राना साहब इस पे मजीद फरमाते रहे हैं उसको तो एक आप साइड पे करें ही करें, उसके बाद जो अपनी नेक नियति आपकी उधर से जाहिर होगी, फिर उसको बैठ के अच्छे अंदाज से जो है उसका मुस्तकिल हल होना चाहिए।
साहिबज़ादा साहब, आपने फरमाया कि शुरुआत कहाँ से हुई, डायरेक्शंस किस लेवल से आई, तो ये मामला कहाँ से आया, वहाँ तक बात पहुँचनी चाहिए। तो क्या आपका इशारा पंजाब या हुकूमत पंजाब के कोई आला सतही लेवल तक तो नहीं है?
जी, मेरा बिल्कुल ऐसा कोई आ, ख्याल नहीं है। मैं बड़ा लीडरशिप जो है हमारी खसूसन पंजाब की, मैं उनका बड़ा एहतराम करता हूँ, मेरा एक निहायत एहतराम का रिश्ता है। आ, आपको डायरेक्शन का जो आइडिया मैं मजीद इसको थोड़ा क्लियर कर दूं कि जो जिनेवा कॉन्फ्रेंस के बाद जो सारा ये मामला शुरू हुआ था, ये डायरेक्शन तो वहां से पास आउट हुई हैं। मेरा कतई ही किसी शख्सियत को आ, कोई उस हवाले से कोई बात करना नहीं है। मेरा निहायत एहतराम है, मैं बार बार यही गुजारिश कर रहा हूँ, लेकिन इसको कोई संजीदा नहीं लिया गया इस बात को जो हमारे ईमान का हिस्सा था। शायद मैं दूसरे लफ्जों में कह दूं कि हमारे ईमान को संजीदा नहीं लिया गया, तो ये बहुत गैर मुनासिब चीज़ है।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया साहिबजादा गुलाम निज़ामुद्दीन सियालवी साहब प्रोग्राम के लिए वक्त देने पे। एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो सियाल शरीफ के मुतालबे और कादरी प्लस इमरान खान प्लस zardari मुतालबा।
बुजुर्ग हैं, मेरे लिए बाइस इज़्ज़त हैं, बाइस एहतराम हैं, लेकिन ये सियासी हवाले से मैं बता दूं कि वो अंदर के कितने लोग हैं, उनकी फैमिली से या उनके उनकी तरफ से उनके भतीजे जो है वो निज़ामुद्दीन सियालवी इलेक्शन लड़ते हैं।
ठीक, निज़ामुद्दीन साहब जी,
उन्होंने 2002 का इलेक्शन जो है वो क्यू लीग से लड़ा था।
बिल्कुल ठीक है,
वो पाँच साल जो है वो क्यू लीग और जनरल मुशर्रफ के साथ रहे।
बिल्कुल ठीक है,
उन्होंने दोबारा 2008 का इलेक्शन क्यू लीग से लड़ा था। उसके उसके बाद फिर हुकूमत उनकी क्यू लीग की ना बनी, वो फिर एक फॉरवर्ड बुला के हमारे साथ आ गए।
बिल्कुल मालूम है, बिल्कुल।
उसके बाद उन्होंने फिर तेरह में हमारा हमारे टिकट पे इलेक्शन लड़ा। तो इसलिए अंदर की कोई बात को इतनी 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 सुन ले सुन लेना सुन लेना कोई अंदर की कोई इतनी गहराई नहीं है, नंबर एक।
अब तो आपके लोग हैं ना, तेरह में आपने टिकट दिया, अब आपके बंदे हैं वो, ठीक है।
दूसरी बात आ जाए, आपने बात की है कि सुन लें, बाकी आपने बात की है कि जी वो पंद्रह से अठारह उनके भतीजे का तो बिल्कुल उनके पास इस्तीफ़ा होना चाहिए, ज़रूर होना चाहिए।
तो उनके मुतालबे में भी गहराई नहीं है आपके इस्तीफे के। हम्म हम्म
बाकी इसके अलावा एक दो आदमियों के ऊपर हमें शक है, लेकिन अभी हमने कंफर्म नहीं किया।
ठीक।
बाकी बात ये ना पंद्रह की सही है ना अठारह की सही है, ये दस तारीख ज़्यादा दूर ना दूर नहीं है, ये सारी चीज़ सामने आ जाएगी।
अच्छा, आप लोगों को मतलब फिक्र कोई नहीं है उनके इस्तीफे के मुतालबे के हवाले से?
नहीं, वैसे तो वैसे तो खैर आपके इल्म में है कि यहाँ पे हमारी टू थर्ड नहीं, यानी फोर ओवर फाइव हमारी मेजॉरिटी है पंजाब में।
हम्म
हमारे तीन सौ इकहत्तर में से आलमोस्ट को तीन सौ चौदह लोग हमारे हैं। इसलिए अगर आप ये कहें कि मियाँ शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट को यहाँ पे किसी के आने जाने से फ़र्क पड़ेगा तो वो तो दुरुस्त नहीं है। लेकिन हम क्यों ऐसा होने देंगे?
ठीक,
हम जिन लोगों ने मुस्लिम लीग नून के टिकट पे इलेक्शन लड़ा है उनका ये फ़र्ज़ भी है और हमारी ये कोशिश भी है कि अगर उनको आप किसी तरह से किसी मामले पे कोई होता ना, गुस्सा नाराज़गी हो जाता है तो हम उनको इंशाअल्लाह ताला जो है वो उनको राज़ी करेंगे।
ठीक। 10 दिसंबर को आपके फैसलाबाद में वो एक पब्लिक मीटिंग करने जा रहे हैं। 10 दिसंबर को आपके फैसलाबाद में वो एक पब्लिक मीटिंग करने जा रहे हैं हमीदुद्दीन।
जी, उनको पूरी तरह से वहाँ पे फैसिलिटेट करेंगे।
अच्छा, आप फैसिलिटेट भी करेंगे?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल उनको फैसिलिटेट करेंगे और उनको भरपूर सिक्योरिटी देंगे और वो आए वहाँ पे, हमें जो है वो वो जलसा करें।
<laughs> ठीक है। हम्म हम्म
हमें अगर उन्होंने गालियाँ वालियाँ निकालनी है वो भी निकालें, लेकिन हमें उनसे उम्मीद है कि वो ऐसी बातें नहीं करेंगे जैसी बातें जो है वो इमरान खान साहब जिस किस्म की इल्ज़ाम तराशी और जिस किस्म का जो है वो गालम गलोच वो करते हैं।
हम्म या जैसे शेर अली साहब करते, या जैसे शेर अली साहब।
शेर अली शेर अली साहब जो है वो तो क्योंकि मेरी पार्टी के बुज़ुर्ग हैं और वो उम्र के जिस हिस्से में हैं तो उस हिस्से में आदमी इस किस्म की जो है वो इधर उधर की बातें कर लेता है, उनके ऊपर बुरा नहीं मनाना चाहिए।
अच्छा, मुझे ये बताएंगे, सियाल शरीफ के जो इस्तीफों का मामला है, इसके पीछे असल कहानी क्या है?
देखिए, असल कहानी जो है वो तो मियाँ नवाज शरीफ साहब की इजाज़त के बगैर मैं बयान नहीं कर सकता, तो असल के इर्द गिर्द जो जितने आप सवाल करेंगे वो मैं सारे बता दूंगा।
क्या कोई टिकट का मामला है?
यानी अगर आप सिर्फ बात ये करें पीर हमीदुद्दीन सियालवी साहब का, देखें वो तो बुज़ुर्ग हैं और उनके उन्होंने जो भी कहा पहले मैंने उनके उनका किसी बात का जवाब नहीं दिया और अब भी नहीं दूंगा।
हम्म ठीक
उनके बेटे हैं कासिम सियालवी, उनके साथ मेरी भी बात हुई है।
ठीक ठीक।
कासिम सियालवी साहब सेनेट के भी उम्मीदवार थे, लेकिन पार्टी उनको बावजूद अकोमोडेट नहीं कर सकी।
ठीक है।
कासिम सियालवी साहब जब लास्ट टाइम वहाँ से इस सीट से इलेक्शन लड़ा था मियाँ नवाज शरीफ ने, और आपके इल्म में होगा कि उन्होंने कोई तकरीबन लाख से ज़्यादा वोट जो है वो वहाँ से लिया था।
हम्म ठीक।
उसके बाद उन्होंने वो सीट छोड़ दी।
ठीक।
तो उस वक्त भी सियालवी साहब तशरीफ़ लाए थे और उनका ये मुतालबा था कि टिकट उनको दिया जाए।
ठीक।
पार्टी ने टिकट दिया वहाँ पे शफकत बलोच साहब को, और फिर इन्होंने शफकत बलोच की मुखालफत भी की, लेकिन इवन then शफकत बलोच जो है वो बड़े भारी मार्जिन से वहीं से जो है वो कामयाब हुआ।
ठीक। हम्म तो अब कासिम सियालवी के लिए टिकट चाहते हैं?
जी, कासम सियालवी की वो पॉलिटिकल जो है वो एडजस्टमेंट चाहते हैं और इस सारी मूव में जो है वो क्योंकि पीटीआई भी बैक पे है, आ, इसके अलावा एक वहाँ पे फाइनेंस ग्रुप है, वो सारा ये प्रोजेक्ट करते हैं सारा पूरा, तो वो भी इसके पीछे हैं, तो और भी कुछ कुव्वतें पीछे हैं, तो उन्होंने सारा मिल मिला के अब यानी उलमा के बाद उलमा के बाद
अच्छा, ठीक। आप कह रहे हैं कि कासिम सियालवी साहब जो हैं या सियाल शरीफ जो है वो एक एमएनए की सीट के इस आ, आ, टिकट के लिए पीटीआई से भी राब्ते में है और नून लीग से भी राब्ते में है और उनके साथ।
नहीं, पीटीआई में हमारा नहीं, हमारा ये ख्याल है कि पीटीआई में वो शामिल होंगे। कासिम सियालवी साहब अगला इलेक्शन जो है वो पीटीआई से लड़ सकते हैं।
अच्छा, और ये सारी कहानी है सियाल शरीफ के मुतालबों के पीछे।
नहीं, सियाल शरीफ का मुतालबा तो एज सच कोई है ही नहीं। आप मुझे ये बताएं कि नहीं तो मेरे इस्तीफ़े का मुतालबा आप मुझे ये बताएं कि 21 दिन धरना रहा है इस्लामाबाद में, रोज़ मुतालबा वहाँ पे होता था, वहाँ पे मुतालबे बाकायदा लिख के दिए गए, वहाँ पे मुतालबों के ऊपर बाकायदा मुज़ाकरात और मुआहदे हुए, तो ये क्या भूला हुआ था ये मुतालबा?
ठीक, आपके इस्तीफे का मुतालबा। ठीक ठीक ठीक।
ये मुतालबा पहले भूला हुआ था? ये तो फिर होता है ना कि जब मैंने किसी बात के ऊपर आपसे नाराज़ होना तो फिर कोई ना कोई तो मैं जो है ना वो बहाना कर ही लूँगा ना।
चलें, सियाल शरीफ के मुतालबात को आप इतनी अहमियत नहीं दे रहे, इतनी सियासी अहमियत नहीं दे रहे, लेकिन आप लोगों के लिए एक और तूफान खड़ा होने वाला है। zardari साहब की और कादरी साहब की मुलाकात हो गई है, जो कि सियासत में कुर्ब क़यामत की निशानी के तौर पे याद रखी जाएगी। लेकिन बहरहाल अब हो सकता है कि कादरी, इमरान खान साहब और zardari साहब एक कंटेनर पे हमें खड़े हुए नजर भी आ जाएं, तो उनकी तरफ से भी आपके इस्तीफे का मुतालबा आपके लिए कोई परेशानी का बाइस नहीं है?
नहीं, वो तो मेरे इस्तीफ़े का मुतालबा और बाज़ और इस्तीफ़ों के मुतालबा वो तो तकरीबन साढ़े चार साल से कर रहे हैं। वो उन्होंने उन्होंने कोई उन्होंने कोई नया तो नहीं कहा।
अब अब zardari साहब भी शामिल हो गए हैं उसके अंदर।
नहीं, zardari साहब का दरअसल मसला ये है कि देखें, zardari साहब को साहब को कहा जाता है कि वो जी शहनशाह जो है वो हैं मुफाहमत, लेकिन मैंने उनको हमेशा ये देखा है कि वो ना शहनशाह हैं ना वो मुफाहमत के शहनशाह हैं।
मुफाहमत। हम्म हम्म
उनका हाल ये है कि कभी वो किसी और की ईंट से ईंट बजाने पे तुले होते हैं और इस वक्त वो जमहूरियत की ईंट से ईंट बजाने पे ऊपर तुले हुए हैं।
हम्म
यानी वो तो रहते ही ईंट से ईंट बजाने के चक्कर में है। अब अलामा tahir ul qadri साहब, उनका एक अपना मकाम, उनकी एक अपनी जो है वो पार्टी कह लें, जमात कह लें, लेकिन उनका पीपल्स पार्टी के साथ यानी ये कोई इतनी, मैं समझता हूँ कि आज की इस मुलाकात के बाद मैं नहीं समझता कि पीपल्स पार्टी इसको किस तरह से इसको हजम करेगी।
कोई मुकाबला नहीं है। ये बहुत अनहोली अलायंस, बड़ा अननेचुरल अलायंस लगता है।
और सिर्फ और सिर्फ गए क्यों हैं कि जब से ये रिपोर्ट आई है बाकर मॉडल टाउन के बाकर नजफी साहब की रिपोर्ट जो आई है, उस रिपोर्ट से मुतल्लिक जो इम्प्रेशंस बनाए गए थे और जिस तरह से था कि जी पता नहीं उसमें से क्या निकलेगा, वो जब मायूसी हुई है और वो चीज़ें जो है वो बराबर नहीं हुई, तो अब जो अलामा tahir ul qadri साहब हैं उनका रवैया जो है वो तो बड़ा कॉशियस है और वो इस सारे मामले में किसी तरह से भी वो इस्तेमाल नहीं होना चाहते।
हाँ, मॉडल टाउन की, मुझे उस पर भी आना है आपके साथ। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन पीटीआई और पीपल्स पार्टी का पूरा जोर है। कल से इमरान खान साहब के भी बयान पे बयान आ रहे जी धरना दें जी हम आपके साथ होंगे, धरना लगाएं जी हम आपके साथ होंगे।
हम्म।
और zardari साहब भी आज बाहर वहाँ मीडिया पे जो मर्जी बात करें, लेकिन अंदर जब वन टू वन उनसे मिलेंगे तो उनको यही कहेंगे कि धरना लगाएं, तो ये धरना लगवाने जा रहे हैं।
तो फिर आप लोग तो फिर आप लोगों के लिए तो बहुत मुश्किल हो जाएगी ना। आपने कहा कि जी इस रिपोर्ट के जरिए मायूसी हुई।
नहीं तो इससे पहले नहीं तो बात यह है कि इस इससे पहले भी तो धरने लगे हैं ना, तो ठीक है जब वो वो धरने भी गुजर गए ये भी गुजर जाएगा।
हम्म। फैजाबाद का धरना जिस तरह से आप लोगों पे गुजरा है, बहुत मुश्किल गुजरा है आप लोगों पे।
तो चलें उसके बाद देखें इतना इतना अच्छा मुआहदा हुआ है और उसमें सारे लोग सारे ऑन लोग सारे सारे लोग ऑन बोर्ड हैं।
आप उसे अच्छा मुआहिदा कह रहे हैं, आप उसे अच्छा मुआहिदा कह रहे हैं।
देखें जिस मुआहदे के ऊपर इतने बड़े बड़े लोगों के जो है वो सिग्नेचर्स हों और जिसके ऊपर जो है वो इतनी ज़्यादा जो है वो गारंटीज़ हों, तो क्या वो मुआहदा कमज़ोर होता है? बड़ा ताकतवर मुआहदा होता है वो।
चलें, आप उसे अच्छा मुआहिदा कह रहे हैं, लेकिन आज की मेरी आपसे इस इंटरव्यू का मकसद,
मेरा ख्याल है कि इसको उसको उसको बुरा भी कोई नहीं कह सकता।
इस्लामाबाद हाई कोर्ट तो कह रही है, सुप्रीम कोर्ट ने सवालात उठा दिए।
इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है वो चले देखें कहाँ तक कहती है उसको।
चलें, जहां तक कहेगी फिर आपसे दोबारा एक नशिस्त रखेंगे, लेकिन जरा ये मॉडल टाउन की रिपोर्ट पे आ जाए ना, आपने डेफिनेटली पढ़ी होगी।
डेफिनेटली मैंने पढ़ी है, लेकिन अगर इसमें चले ड्यूरिंग your question या अगर आप पहले कहें तो दो तीन चीज़ें जो है अगर मैं अर्ज़ कर दूं तो इसको फिर आप वो आसानी रहेगी।
मेरे सवाल का जरा इंतजार कर लें, मेरे सवाल का इंतजार कर लें, फिर आप आपके पास खुल के वक्त है, जितना मर्जी आप इस पे वक्त लें।
जी जी
आपने कहा पढ़ी है, यानी कि आप रीडर हैं इस रिपोर्ट के, आप भी एक रीडर हैं, गवर्नमेंट भी एक रीडर है। तो फिर आप ये बताएं कि जैसा कि इसमें बाकिर नजफी साहब फरमाते हैं कि the reader of this report can easily fix the responsibility, तो आपके नजदीक रिस्पॉन्सिबिलिटी किस पे है, क्योंकि आप भी रीडर हैं इस रिपोर्ट के।
देखें मैं ये अर्ज़ करूं कि होता ये है कि कोई भी रिपोर्ट हो या कोई जजमेंट हो, उसमें तकरीबन हर चीज़ डिस्कस की जाती है।
ठीक, सही,
फार एंड अगेंस्ट, कोई मेरे ख़िलाफ़ चीज़ है वो भी डिस्कस होगी, मेरे हक़ में है वो भी डिस्कस होगी।
ठीक,
उसके बाद जो है वो जो है वो दोनों फ्रीकैन का आपस में जो कंट्राडिक्शन है वो डिस्कस होगी। उसके बाद फिर जब वो लास्ट पैरा आता है तो वहाँ पे ये कहा जाता है, जिस तरह से इसमें जो है वो पेज जो है वो ये सिक्सटी फाइव है, है ना, सेवेंटी थ्री है ये
जी जी, keeping in view the above facts,
ji. तो जब ये सारा कुछ डिस्कस होने के बाद फिर जो जज या इंक्वायरी ट्रिब्यूनल के जो जो भी मेंबर हों, वो फिर कहते हैं कि keeping in view the above facts and circumstances and discussions and everything, I hereby hold such and such person responsible or guilty of such and such act.
जी। ठीक।
ये होता है।
ठीक।
अब यहाँ पे उन्होंने लिखा है कि keeping in view the above facts and circumstances, the reader of this report can easily fix responsibility of unfortunate Minhajul Quran incident.
तो मैं वही आपसे पूछ रही हूँ ना कि आप भी रीडर हैं तो आप बताएं आपके नजदीक कौन रिस्पॉन्सिबल था सानहे का?
जी देखिए, अब आप देखें, मैं को मैं क्योंकि गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, मैं गवर्नमेंट की ओपिनियन आपके सामने रख सकता हूँ।
ठीक। ठीक।
जब ये रिपोर्ट गवर्नमेंट को पेश हुई वज़ीर आला मियाँ शहबाज शरीफ साहब को, तो जब उन्होंने देखा तो उन्होंने लॉ डिपार्टमेंट से राय ली, उन्होंने एडवोकेट जनरल ऑफिस से राय ली, और सब लोग इस बात के ऊपर परेशान थे कि आज तक कभी इस तरह की रिपोर्ट भी आती है या इस तरह की भी जजमेंट आती है कि जी आप आप पढ़ लें और पढ़ के जो है वो आप रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स कर लें।
ठीक। हम्म। हम्म।
तो उसके बाद कहा गया कि अब इसका क्या किया जाए, क्या इसके ऊपर एक और ट्रिब्यूनल बनाया जाए और उसे कहा जाए कि जी आप हमें इसके ऊपर जो है वो इसको पढ़ के ओपिनियन कायम कायम करके दें।
ठीक। ठीक।
तो फिर लॉ डिपार्टमेंट ने सजेस्ट किया चीफ मिनिस्टर को कि आप इसके ऊपर एक कोई फॉर्मर जज जो है ये काम सौंपें कि वो इसको पढ़े और इसको पढ़ने के बाद इसके ऊपर राय कायम करें और जी और वो जो राय है उसको गवर्नमेंट ऑप्ट करे।
हम्म। जस्टिस खलील वाला मामला।
इसके ऊपर जो है, नहीं सुन लेना, इसके ऊपर जस्टिस खलीलुर रहमान खान जो कि फॉर्मर चीफ जस्टिस हैं लाहौर हाई कोर्ट के और अब जज हैं सुप्रीम कोर्ट के, उनको ओपिनियन फॉर्म करने के लिए जो है वो उनको जो है वो वन मैन ट्रिब्यूनल जो है वो कायम किया गया।
जी। जी। जी।
उन्होंने इसके ऊपर कुछ सत्तर पेजेस की ओपिनियन जो है वो फॉर्म की है उन्होंने, को तकरीबन मेरा ख्याल थर्टी फाइव या अनेक्शर सात लाख के कोई ज़्यादा पेजेस हैं।
ठीक। जी।
और उन्होंने जो है इसमें फाइनल एनालिसिस उन्होंने किया है कि I for the deficiencies noted hereinabove and for the reasons enumerated would recommend that the government will be advised not to accept this report.
Not to accept this report.
Moreover, making the report, especially the marked pages, will be against public interest as it is likely to damage sectarian harmony and public peace.
ठीक।
तो ये जो राय कायम हुई है, इसको अगर आप डिटेल से पढ़ लें तो ये राय जो है वो गवर्नमेंट की राय है।
हम्म। ठीक। लेकिन यहां पर यह सवाल भी पैदा होता है कि आपने बाकिर नजफी साहब की रिपोर्ट पे जस्टिस खलील रिस्पॉन्सिबल कौन है सानह मॉडल टाउन का, और ये बताएं कि अगर आपके नजदीक कोई रिस्पॉन्सिबल नहीं है, किसी के लिए खतरनाक नहीं है और आपके दूसरे फरीक को मायूसी हुई है, तो फिर साढ़े तीन साल में इस रिपोर्ट को पब्लिक क्यों नहीं किया आपने?
जी, मैं अर्ज़ करता हूँ कि पहले तो मैं आपकी वो दूसरा जो आपने क्वेश्चन किया उसका क्योंकि मुख्तसर जवाब है मैं वो पहले बता दूं कि क्योंकि ये one man member member tribunal था, इसके बाद लॉ डिपार्टमेंट ने इसके ऊपर अपनी ओपिनियन दी और उसके बाद एडवोकेट जनरल ऑफिस ने अपनी ओपिनियन दी, तो thereafter one man ट्रिब्यूनल या मेंबर जो है वो फॉर मेकिंग ओपिनियन हो जो है वो कायम किया गया।
जी। ठीक है। ठीक है। ठीक। ठीक।
और जो जस्टिस फॉर्मर जज खलील रहमान खान साहब हैं, चालीस साल का क्रेडिट है उनके यानी जो है वो क्रेडिट में कि वो उन्होंने बतौर जज जो है वो उन्होंने जो है वो काम किया है।
ठीक।
और बहुत ही बहुत ही लर्नड और बहुत ही मुअज़्ज़ज़ यानी जो लीगल फ्रेटर्निटी है उसके वो फ़र्द हैं।
हम्म।
दूसरा आप साढ़े तीन साल, ये अब बात बड़ी जो है वो मेरा ख्याल है कि नाजरीन के लिए भी और आपके लिए भी हुआ ये कि जब ये वन मैन मेंबर ट्रिब्यूनल हमने कायम किया बाकर नजफी साहब का, तो अभी इसको तीन चार दिन कायम हुए हुए थे और उन्होंने अपनी प्रोसीडिंग शुरू की थी कि पैट वालों ने बाइकआउट कर दी।
ठीक। ठीक। ठीक।
यानी इसलिए हम कहते हैं कि ये डिफेक्टिव और इनकम्प्लीट है कि इसके ऊपर एक साइड का वर्जन है, दूसरी साइड का वर्जन ही नहीं है, और दूसरी साइड का वर्जन जो एजेंसीज की रिपोर्ट्स हैं उन्होंने उसके साथ हमारे वर्जन को जो है वो टकरा के तो जो है वो बहस की है, और जो इंटेलिजेंस एजेंसीज रिपोर्ट है उसको इस रिपोर्ट का हिस्सा ही नहीं बनाया।
हम्म। हम्म।
और हम बाद में डेढ़ साल उनसे जो है वो रिक्वेस्ट करते रहे कि जनाब ये जिस एजेंसीज की रिपोर्ट से हमने हमारे मौक़िफ़ को आपने डिस्कस किया है उनकी उनकी एजेंसी की रिपोर्ट तो हमें दें, आज तक जो है वो नहीं दी गई।
ठीक। ठीक।
तो उन्होंने बाइकआउट, उन्होंने नहीं लगी हुई
नहीं, एजेंसीज की रिपोर्ट तो इसमें लगी हुई है, एजेंसीज की रिपोर्ट्स का तो इसमें जिक्र किया हुआ है,
जी, नहीं लगी, नहीं जी, जिक्र किया हुआ, रिपोर्ट नहीं लगी हुई, रिपोर्ट नहीं लगी हुई।
कंप्लीट रिपोर्ट नहीं लगी हुई।
ये मैं ये बहुत बड़ा,
तो आपका कहना है कि तीनों एजेंसीज आईएसआई, आईबी और स्पेशल ब्रांच की इसमें मेंशन है, तो जो मेंशन है उससे ज्यादा भी है कुछ।
हाँ हाँ मेंशन है, यानी वो वो जो मेंशन है ना, जो उन्होंने इन्फ्लुएंस ड्रा की है ना, वो एजेंसीज की रिपोर्ट से है।
हाँ, ओके,
वो रिपोर्ट आईएसआई की है और आईबी के है, लेकिन उनकी रिपोर्ट से वो अभी नहीं मिली।
ठीक। तो कंप्लीट रिपोर्ट्स आपको अभी तक नहीं दी गई, आईएसआई की रिपोर्ट आपके पास कंप्लीट नहीं है।
हालांकि वो हालांकि हालांकि वो इसका अनेक्शन होनी चाहिए थी। अच्छा आप देखें, उन्होंने जो है वो बाइकआउट कर दिया।
ठीक।
उसके बाद उन्होंने ही कुछ वकला को कहा, उन्होंने रिट कर दी कि जी ये जो one man tribunal Punjab government ने कायम किया है मॉडल टाउन के साने पे, इसकी अपॉइंटमेंट इलीगल है।
हम्म।
और वो जो है वो जस्टिस खालिद महमूद थे उस वक्त, उनकी अदालत में उसकी समाअत शुरू हो गई।
ठीक।
जब अभी ये कार्रवाई चली है कोई तकरीबन एक महीना, तो अली बाकर नजफी साहब जज साहब जो हैं, इन्होंने छुट्टी पे जाना था, अगस्त की छुट्टी थी, वेकेशन थी।
जी।
हमने, हमारे एडवोकेट जनरल थे उस वक्त हनीफ खटाना साहब, हमने उनसे कहा कि जज साहब से रिक्वेस्ट करें कि आप छुट्टी पे जा रहे हैं अट्ठाईस अगस्त तक, तो आप मेहरबानी करें ये रिपोर्ट जो है इसको मुकम्मल कर दें।
जी।
उन्होंने जाके रिक्वेस्ट की तो जज साहब ने कहा कि जी मैं कैसे कर सकता हूँ, मेरी अपॉइंटमेंट जो है एज इंक्वायरी कमीशन ये तो चैलेंज हुई है हाई कोर्ट में, मामला सब जुडिस है, जब तक उसका फैसला नहीं होगा रिट का उस वक्त तक मैं तो बिल्कुल ये रिपोर्ट नहीं दूंगा।
ठीक। ठीक है।
हमें बड़ी परेशानी हुई, हमने कहा भी ये तो अब मामला जो है ये बड़ा लंबा हो गया। हम चाहते थे कि जो क्वेश्चंस गवर्नमेंट के सामने है, चीफ मिनिस्टर चाहते थे कि दो चीज़ों का जो है ना वो मुझे मालूम होना चाहिए।
हम्म हम्म
एक तो वो ये चाहते थे कि मुझे ये मालूम होना चाहिए कि वहाँ पे फायरिंग का हुक्म जो है वो किसने दिया।
ठीक,
दूसरा वो चाहते थे कि मुझे ये मालूम होना चाहिए कि ये मामला जो है ये नौ साढ़े नौ बजे से ग्यारह बारह बजे तक जो है
डेढ़ बजे तक,
नहीं तकरीबन जो फैटल हुआ है ना वो तकरीबन बारह माइनस प्लस है, कि ये वहाँ पे क्या होता रहा है और वो क्या अवामिल थे जिन्होंने इस मामले को जो है वो इस हद तक पहुंचाया कि इतना जो है वो फैटल।
वो बारह बजे तक हुआ। यहीं पे आपको रोकूं, यही यहीं पे आपको रोकूं।
नहीं सुन ले, सुन लेना, सुन ले
चीफ मिनिस्टर साहब यही चाहते थे ना कि फायरिंग का हुक्म किसने दिया, वो भी जानना चाहते हैं, पूरी कौम जानना चाहती है।
जी, पूरी कौम जाना चाहती है, मामला चलता नहीं, यानी चार घंटे इसमें इस हाँ इसमें हाँ इसमें वहां पे वो कौन से अवामिल थे और दोनों जो फरीकैन हैं उनमें से वो क्या वहां पे सूरत हाल बनी कि जिसने इस जो है वो फैटल।
और ये भी कि ये जो मामला चलता रहा तीन चार घंटे रुका क्यों नहीं, डिसएंगेजमेंट के ऑर्डर के बावजूद क्यों नहीं रुका? हम्म तो आपने ट्रिब्यूनल को इख्तियार ही नहीं दिया।
सुन सुन लेना सुन लेना सुन लेना सुन लेना सुन ले सुन ले कि ये मालूम हो कि ये किस तरह से जो है वो हालात जो है वो वहाँ पे जो है वो इस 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 नहज को पहुँचे।
नहीं, आपने वो पढ़ा है ना, आपने पढ़ा है ना जी, ठीक,
अब इसमें हुआ ये कि इन्होंने कहा, ये मैं आपके क्वेश्चन का आंसर करता हूँ, पहले ये पहले मैं ये बात कंप्लीट कर दूँ।
मैं सुन रही हूं, मैं सुन रही हूं,
अच्छा, इन्होंने कहा इन्होंने कहा कि जी नहीं, मेरा तो अपॉइंटमेंट जो है वो चैलेंज हो गई है, तो इसलिए मैं तो जो है वो रिपोर्ट नहीं दे सकता।
ठीक है,
उसके बाद जो है वो छुट्टी पे चले गए।
ठीक,
हमें कोई सात या आठ अगस्त को हमें कुछ लोग जो हैं वो उन्होंने कहा कि जी वो रिपोर्ट आ रही है।
ठीक,
हमने कहा वो रिपोर्ट कैसे आ सकती है, जज साहब तो छुट्टी पे हैं और वैसे भी जो है वो उनकी अपॉइंटमेंट जो है वो चैलेंज हुई है। उन्होंने कहा कि नहीं जी रिपोर्ट तो आ रही है, ये रिपोर्ट जो है जी दस अगस्त से पहले आएगी और दस अगस्त के बाद जो एक फिर फ़ज़ा चलेगी ना कि जी लॉन्ग मार्च होना चाहिए और घिराव होना चाहिए और ये होना चाहिए, उसमें जो ये रिपोर्ट है ये पूरी इस्तेमाल होगी, ये रिपोर्ट ऐसी होगी और आप इसके ऊपर जो है ना वो तैयार हो जाए।
हम्म ठीक, हम्म
हमने कहा जी नहीं ये रिपोर्ट तो आ नहीं सकती क्योंकि ये उनकी अपॉइंटमेंट चैलेंज हुई है, वो ख़ुद उन्होंने कहा है, वो तो छुट्टी पे है।
ठीक है,
और नौ अगस्त को जज साहब का शाम को कोई साढ़े छः सात बजे फ़ोन आया होम सेक्रेटरी को जी आए रिपोर्ट ले लें।
ठीक,
उन्होंने कहा जी इस वक्त? उन्होंने कहा जी हाँ रिपोर्ट जो है तैयार पड़ी है और आप आगे ले लें। उन्होंने कहा जी मैं तो फ़लाँ जगह पे हूँ। उन्होंने कहा जी आप किसी और को भेज दें, लेकिन रिपोर्ट आप आपको आज ही देनी है। तो वो फिर उनको उन्होंने एक डिप्टी सेक्रेटरी को भेजा, डिप्टी सेक्रेटरी गया वहाँ पे, उनको रिपोर्ट दी गई और अगले ही दिन सुन लेना, नहीं नहीं ये ये नहीं ये ख़त्म हो नहीं ये ख़त्म हो ये ख़त्म हो रही नहीं।
हम्म सर ये लंबी कहानी हो जाएगी ना सर, ये लंबी कहानी हो जाएगी, वक्त मेरे पास कम है, सवालात बड़े ज्यादा हैं। आप लोगों ने रिपोर्ट पब्लिक क्यों नहीं की?
ये ख़त्म हो ये ख़त्म हो रही ना, आप आप अगर बीच में इंटरप्ट ना करती और अगले दिन ये रिपोर्ट जो है, गवर्नमेंट तो अभी इस रिपोर्ट को देख नहीं पाई थी, तो ये रिपोर्ट जो है ये एक निजी चैनल के ऊपर जो है ना ये पड़ी।
हम्म हम्म कुछ पेपर्स कुछ पेपर्स उसके जो है वो लीक हो गए थे, कुछ पेपर्स उसके लीक हो गए थे। आप कहना क्या चाह रहे हैं? मैं अभी तक समझ नहीं पाई आपकी सारी तमहीद का मकसद, लेकिन मुझे
मैंने मैंने जो मैंने जो कहना था वो मैंने कह दिया है।
नहीं, खुले फिर खुले अल्फाज में कहें ना, नहीं खुले अल्फाज में कहें
अगर अगर आपको सुन लेना, मैंने खुले अल्फाज में कहा, मैंने खुले अल्फाज में कहा है, और जिस जिसने और जिस जिसने जिसने सुना सुना जिसने सुना है ना, सबने समझ लिया है।
कि आपसे पहले रिपोर्ट किसी और के पास चली गई थी।
अगर आपको समझ नहीं आई तो I am sorry, I am sorry.
ये आप वही बात कर रहे हैं जब बाकिर नजफी साहब ने कहा है कि रीडर खुद समझ ले, आप भी कह रहे हैं कि व्यूअर खुद समझ ले।
हाँ बिल्कुल नहीं, लेकिन मेरी बात जो है ना वो इतनी वाज़ेह है, नहीं तो आप भी समझ आप भी सम, आप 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 भी समझ गई हैं, और जो लोग जो लोग इस वक्त मुझको सुन रहे हैं ना वो भी सारे समझ गए हैं।
नहीं, खुल के बात करें ना आप। जब बाकिर नजफी साहब से खुल के बात करने का मुतालबा कर रहे हैं तो खुल के कहें कि आपसे पहले रिपोर्ट किसके पास गई हुई थी। आप भी खुल के कहें कि आपसे पहले रिपोर्ट किसके पास गई हुई थी।
मैंने कहा कि निजी चैनल वो अपना चैनल के हैं, वो मेरे दोस्त हैं, भाई है कामरान शाहद
चलें बस रहने दे राना, राना साहब बस कर दें आप। अब आप अब बात करने का जो है ना वो जिगरा रखें जब आप बात कर रहे हैं।
ने तो बा, बात कर दी है ना, और समझने वालों ने समझ ली है, और आपने भी नहीं आ, आपने भी समझ ली है, आपने भी समझ ली है।
नहीं, ये रीडर वाली बात ना करें, रीडर वाली बात ना करें। अच्छा आगे चलें, अच्छा आगे चलें, चलें कुछ ना समझे खुदा करे कोई, मुझे ना फंसाएं आप बीच में ऐसे ही। अच्छा आगे चलते हैं। ये बताएं कि आपने इस ट्राइब्यूनल को जो है एम्पावर क्यों नहीं किया? पंजाब ट्राइब्यूनल्स ऑर्डिनेंस 1959 सेक्शन 11 क्यों नहीं किया आप लोगों ने?
जो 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 रेफरेंस ट्रिब्यूनल को भेजा गया था, उस रेफरेंस को फुलफिल करने के लिए उन्हें सेक्शन 11 के तहत पावर्स की ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि सेक्शन 11 जो है वो इन्वेस्टिगेशन से मुतल्लिक है, फैक्ट फाइंडिंग से मुतल्लिक नहीं है। और इस केस की इन्वेस्टिगेशन के लिए एक अलहदा सी जे I T बनाई गई थी।
ठीक, तो आप अगर ट्राइब्यूनल को भी सेक्शन 11 के तहत एम्पावर कर देते तो मुज़ायका क्या था?
उस जे I T ने मुकम्मल तफ्तीश सुन सुन नहीं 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 हो सकता ना। एक जब आपने अगर जे I T बनाई है तो या इन्वेस्टिगेशन जे I T करेगी या ट्रिब्यूनल करेगा।
ठीक, ट्राइब्यूनल तो आप लोगों ने खुद बनाया था ना, तो फिर आप दे देते सेक्शन 11 के तहत उसको, आप सेक्शन 11 के तहत एम्पावर कर देते।
ये खुद बनाया था ना, लेकिन वो फैक्ट नहीं, लेकिन लेकिन नहीं वो नहीं, सेक्शन सेक्शन ग्यारह के तहत इन्वेस्टिगेशन है, इन्वेस्टिगेशन के लिए जे I T थी और जे I T ने जो है वो चलान जो है वो पेश करना था अदालत में।
हम्म
ये सिर्फ फैक्ट फाइंडिंग थी और इंक्वायरी रिपोर्ट थी।
अच्छा, आपने कहा, आपने कुछ देर पहले कहा,
इंक्वायरी रिपोर्ट के लिए वो तमाम पावर जो है वो ट्रिब्यूनल को दी गई थी।
आपने कुछ देर पहले कहा कि चीफ मिनिस्टर साहब जानना चाहते थे दो सवालों का जवाब, और पूरी कौम आज तक जानना चाहती है, बावजूद इसके कि बाकिर नजफी साहब की रिपोर्ट सामने आ गई है, किसी को नहीं पता कि फायरिंग के ऑर्डर्स किसने दिए थे, क्योंकि आपकी पुलिस ने, आप वजीर दाखिला भी थे, आपकी पुलिस में से कोई बंदा बताने को तैयार नहीं था जानबूझ के, और एक दूसरे को कवर अप कर रहा था।
देखें बात ये नहीं नहीं तो कोई क्यों बताएगा, नहीं सुन लेना, नहीं नहीं देखें मेरी बात सुने, ये नहीं मेरी बात सुने ना, ये कोई बताने वाली बात है।
ये तो आप पुलिस की, ये तो पुलिस का रवैया आप माने। किसने दिया ऑर्डर?
बात ये है कि जब इस केस की जो है वो एफ आई आर दर्ज हुई, एफ आई आर में जो मुदई फरीक है उन्होंने अपना पूरा मौक़िफ़ बयान किया कि कौन यहाँ पे आया, किसके पास असला था, किसने क्या कहा, किसने फायर किया, उन्होंने पूरा अपना मौक़िफ़ दिया है।
जी ठीक,
और और उन्होंने हर हर चीज़ बताया है कि नहीं नहीं सुन लेना, ऐसे नहीं होता।
ये तो एक तरफ का मौक़िफ़ है ना।
बात यह है कि अगर आप एक मुदई है, उस मुदई के ऊपर अगर कोई अपना मामला हुआ है, उन्होंने बाकायदा एफ आई आर दर्ज करवाई, उन्होंने बताया कि जी कौन कौन यहाँ पे आया, किसने फायरिंग की, किसका फायर किसको लगा, एक एक आदमी का, कि जी फलां एसपी ने फायर का हुक्म दिया, फलां कांस्टेबल ने, ये उसका नंबर है, ये उसका नाम है, उसने फायर किया, वो फलां को लगा।
ठीक जी,
उन्होंने अपना मौक़िफ़ दे दिया। उसके ऊपर जीआईटी ने इन्वेस्टिगेशन की, इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट अपनी जो है वो उन्होंने अदालत में पेश की।
ठीक,
वहाँ पे इस वक्त ट्रायल हो रहा है, वहाँ पे शहादतें हो रही हैं, वहाँ पे जो फैसला होगा वो इंसाफ होगा। वहाँ पे उस जेआईटी की रिपोर्ट में सब कुछ लिखा हुआ है।
ओके, तो आप अभी वेट कर रहे हैं कि वो जो केस का फैसला है जिसमें सेवन एटी ए की दहशतगर्दी की भी लगी हुई है, जिसमें स्टेट भी फरीक है, ये वाहिद मुकदमा है जिसके दो एफ आई आर भी दर्ज हुई पड़ी हैं।
हम्म जी नहीं, ये वाहिद मुकदमा नहीं है, हर यहाँ पे नहीं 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 हर मक, हर हर चौथे मुकदमे में दो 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 एफ आई आर दर्ज होती है।
लेकिन बहरहाल राना साहब अपनी नौयत का इस तरह का ये वाहिद मुकदमा। राना साहब वक्त भी मेरे पास। बहुत बहुत शुक्रिया rana sana ullah साहब आपका। ये था आज का प्रोग्राम, देखने का बहुत शुक्रिया। I see you tomorrow. अल्लाह हाफिज़।